Hello friends, welcome back to the channel. आज के दिन की इससे अच्छी शुरुआत नहीं हो सकती थी। आज हम लोग जा रहे हैं गुवाहाटी एक्सप्लोर करने।
तो गाइस, आज है गुवाहाटी ट्रिप का हमारा तीसरा दिन और आज हम घूमने वाले, एक्सप्लोर करने वाले हैं गुवाहाटी सिटी को, जिसमें हमारा पहला डेस्टिनेशन है kamakhya devi temple. तो आज हम आपको जो फर्स्ट पार्ट है, जो फर्स्ट डेस्टिनेशन है, that will be Kamakhya Devi temple. तो हम आपको वहाँ लेके जाएंगे और आपको बताएंगे कि आप लोग कैसे जा सकते हैं, कौन कौन से साधन हैं जिससे आप वहाँ kamakhya devi temple तक पहुँच सकते हैं, एंड then वहाँ के मंदिर के बारे में हम आपको बताएंगे। तो चलिए चलते हैं।
हम लोगों ने kamakhya devi temple जाने के लिए कैब किया था। यहाँ पे सारी ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा अवेलेबल है। आप कैब, ऑटो कुछ भी करके जा सकते हैं। इनफैक्ट बस भी अवेलेबल है। एक रेड कलर की बस चलती है जिससे आप जा सकते हैं kamakhya devi temple. ये जो आपको खूबसूरत सा गेट दिख रहा है, ये maa kamakhya devi जाने के लिए ये गेट है। इसी से होके जाना पड़ता है। यहाँ से व्यूज़ भी शुरू हो जाएंगे, काफ़ी अच्छे व्यूज़ दिखते हैं यहाँ से, और रास्ता भी थोड़ा सा ट्विस्ट एंड टर्न सा है, तो बहुत ही मज़ा आएगा आपको जाने में।
ये यहाँ पे आपकी कार पार्किंग है। अगर आप खुद की कार से आ रहे हैं तो यहाँ पे आप आके पार्क भी कर सकते हैं, या आपने अगर रेंट पे कार लिया है तो भी आप यहाँ पे आके पार्क कर सकते हैं। कैब वैब वो आएगी आपको यहाँ तक ही छोड़ेगी। आपको ये जो नज़र आ रहा है, आप लोग यहाँ पे आके आप रेंट पे चाहें तो स्कूटी, बाइक कुछ भी ले सकते हैं। और मंदिर के बाहर ये शॉप्स हैं, अगर आप लोगों को कुछ प्रसाद वगैरह लेना है तो यहाँ से ले सकते हैं। माता की चुनरी मिल रही है, प्रसाद मिल रहा है, नारियल मिल रहा है, तो ये सब चीज़ें आप यहाँ से ले सकते हैं। ये बच्चे लोग बिहू डांस करते हुए।
सो, मंदिर की तरफ बढ़ते हुए और मंदिर को दिखाते हुए मैं इस मंदिर के बारे में आपको कुछ बताना चाहूँगी। यह मंदिर इक्यावन शक्तिपीठों में से एक बहुत ही महत्वपूर्ण मंदिर है। ऐसी मान्यता है कि देवी सती के पिता दक्ष द्वारा किए गए महान यज्ञ में भगवान शंकर ने देवी सती को वहां जाने से रोक दिया। फिर भी देवी सती वहां अकेले ही चली गईं। वहां उनके पिता दक्ष ने भगवान शिव का घोर अपमान किया। इस अपमान को देवी सती सहन न कर पाई और यज्ञ के हवन कुंड में कूदकर उन्होंने अपने प्राण त्याग दिए।
जब इस बात का पता भगवान शिव को चला तो वो बहुत ही ज़्यादा क्रोधित हुए और उस स्थान पर पहुंचे जहां यज्ञ हो रहा था। उन्होंने माता सती के मृत शरीर को उठाकर अपने कंधे पे रखा और तांडव शुरू कर दिया। भगवान शंकर के क्रोध को देखते हुए भगवान विष्णु ने अपना सुदर्शन चक्र छोड़ा, जिससे देवी सती के शरीर के कई टुकड़े हो गए जो अलग अलग स्थानों पर गिरे। उन स्थानों को इक्यावन शक्ति पीठ के नाम से जाना जाता है। kamakhya devi mandir में देवी सती का गर्भ और योनि गिरा था, तभी से इस शक्ति पीठ में माँ की योनि की पूजा करने का बहुत महत्व है। यहाँ पर हर साल ambubachi mela भी लगता है। इसके दौरान तीन दिन के लिए यहाँ पर माता का द्वार बंद रहता है। ऐसा कहा जाता है कि इन तीन दिनों के दौरान इसके पास से बहती हुई ब्रह्मपुत्रा का पानी लाल रंग का हो जाता है। तीन दिन के बाद जब मंदिर का द्वार खुलता है तब वहाँ पे रखा सफेद रंग का कपड़ा लाल रंग का हो जाता है। इस कपड़े को अम्बुचाई वस्त्र कहा जाता है और भक्तों को यही कपड़ा प्रसाद के रूप में दिया जाता है। इस मंदिर का नाम कामाख्या होने के पीछे भी एक मान्यता है। ऐसा कहा जाता है कि एक श्राप के चलते कामदेव ने अपना पौरुष खो दिया था, जिसे बाद में उन्होंने कामाख्या माता की आराधना करके वापस पाया। इसी वजह से इस मंदिर का नाम kamakhya devi mandir पड़ा। ऐसी बहुत सी कहानियाँ जुड़ी हैं इस मंदिर से, जो इस मंदिर को बहुत ही ज़्यादा आकर्षक बनाती हैं।
ये मंदिर का प्रवेश है। मंदिर से एंट्री करने के बाद अगर आप राइट साइड लेफ्ट साइड में जाएंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको एंड में जाने के बाद, बिल्कुल एंड में जब आप पहुँच जाएंगे तब आपको स्पेशल एक काउंटर मिलेगा जहाँ पे वो लोग वी आई पी टिकट काटते हैं। तो यहाँ पे दो तरीके से आप लोग एंट्री कर सकते हैं। आइदर आप लोग स्पेशल वी आई पी टिकट लेके एंट्री करते हैं कर सकते हैं जिसकी फाइव हंड्रेड वन कॉस्टिंग है, या फिर आप यहाँ पे नीचे लाइन में लग के आप लोग जा सकते हैं। अब क्योंकि हम लोगों के साथ बेबी था और हम लोगों को जल्दी निकलना भी था, इस वजह से हम लोगों ने जो है टिकट टिकट लेके दर्शन करना ज़्यादा अच्छा समझा रेदर देन लाइन में लगना। तो अगर आपको वैसे तो दर्शन लाइन में लग के ही करने चाहिए, बट हम लोगों के पास समय की कमी थी और बेबी भी थी, तो उसको ज़्यादा परेशानी ना हो वो भी हमको ध्यान में रखना था। इस कारण से हम लोगों ने जो है वी आई पी टिकट लेके दर्शन किए हैं। आप लोग भी ऐसा कर सकते हैं, लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है कि किसी किसी फेस्टिवल पे आपको वी आई पी काउंटर भी खुला हुआ ना मिले। इन that case आपको आ, कहीं से अरेंज करना पड़ेगा या लाइन में ही लगना पड़ेगा। kamakhya devi के बाहर निकलकर हमने बहुत भूख लग रही थी, हम लोगों ने एक थाली ऑर्डर करी है। तो ये थाली है, आप लोग देख सकते हैं, दाल, आलू की सब्जी है, ये कुछ मशरूम है, ये सलाद, छोले, ठीक है, राजमा, ये स्वीट डिश है हलवा।
राजमा।
ये लिया नान एंड इसके नीचे चावल एंड पापड़। तो अब हम करने जा रहे हैं भोजन, आपको मिलते हैं भोजन।
सो आफ्टर लंच अब हम लोगों ने यहाँ से ऑटो लिया है, ऑटो बुक करा है। थ्री हंड्रेड लिया है इन्होंने उमानंद टेम्पल के लिए। वो प्रॉपर टेम्पल तक नहीं लेके जाएंगे, कहाँ तक लेके जाएंगे आप?
भैया कहाँ उतारेंगे?
umananda temple घाट घाट पर
घाट तक, घाट पर, घाट
हाँ, घाट तक, जहाँ से हम लोगों को क्या मिल जाएगा, फेरी मिल जाएगी।
फेरी मिल जाएगा।
हम्म।
अच्छा, सरकारी वाले का टाइमिंग है क्या कि?
सरकारी वाला ही जाना पड़ेगा, जो प्राइवेट बंद कर दिया।
अच्छा, प्राइवेट बंद कर दिया।
प्राइवेट जो भी है वहाँ पे बंद कर दिया, आगे चला गया सरकारी।
अच्छा।
तो सरकारी पे जाना पड़ेगा अभी हम लोगों को। तीन बजे की टाइमिंग है, नॉमिनल प्राइस होगा। तो फेरी सर्विसेज का प्राइस है यहाँ पे बीस रुपये अप एंड डाउन। यहाँ पे आपको काफ़ी सारी साइड में चीज़ें मिल जाएंगी खाने के लिए।
नीचे जाएगा।
ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये फेरी की टाइमिंग है, इसी टाइम पे फेरी जाएगी और आएगी, और इसके अलावा अभी कोई भी प्राइवेट फेरी नहीं चल रही है। सो आप टाइमिंग देख के ही आइएगा।
सो गाइस, अभी हम लोग फेरी पे हैं। यहाँ से उमानंद टेम्पल जाने के लिए हम लोगों ने फेरी ली है। फेरी का मिनिमल चार्जेस है, that is twenty rupees per person. और ये हमारी डेस्टिनेशन है, ये जो आप आइलैंड देख रहे हैं यहाँ पे ही उमानंद टेम्पल है। और जो फेरी आपको लेके वहाँ जाएगी वही फेरी आपको लेके भी वापस आएगी। एंड एक घंटा आपको वहाँ पे मिलेगा घूमने के लिए। And the same ferry will return with the passengers जो यहाँ से जा रहे हैं। लेकिन फेरी का भी ये है कि फेरी आपको जब भी आप आएंगे तो ऐसा नहीं है कि फेरी आपको मिलेगी, फेरी की कुछ टाइमिंग्स हैं, उस उन टाइमिंग्स में ही आपको वो फेरी मिलेगी। वो टाइमिंग्स आपके साथ शेयर हो जाएगी, उस टाइमिंग के अकॉर्डिंग आप प्लान कर सकते हैं। ये जो फेरी है ये लास्ट फेरी है आज के दिन की, इसके बाद कोई फेरी अवेलेबल नहीं होने वाली है। तो अब हमारी फेरी जो है वो स्टार्ट हो गई है।
आपको ये सामने जो आइलैंड दिख रहा है, इस आइलैंड को उमानंद आइलैंड और पिकॉक आइलैंड भी कहते हैं। यह आइलैंड brahamputra नदी के एकदम बीचों बीच है। यह दुनिया के सबसे छोटे बसे हुए रिवर आइलैंड के रूप में जाना जाता है। इस जगह का नाम उमानंद पड़ने के पीछे भी एक वजह है। उमा माता पार्वती का ही एक नाम है और आनंद मतलब खुशी। सो ऐसा कहा जाता है कि ये आइलैंड भगवान शिव ने माता पार्वती के लिए बनाया। जब वे बहुत खुश होते थे तो यहाँ आ जाया करते थे।
सो, अभी हम लोग फेरी से उतर गए हैं, ये सारे उतर रहे हैं। अब हम चलना स्टार्ट करेंगे umananda temple के पास।
की तरफ, लेकिन यहाँ पे स्टेयर्स हैं तो आपको कुछ स्टेयर्स जो हैं कवर करनी पड़ेंगी। देखते हैं कितनी स्टेयर्स हैं।
जैसे हर जगह से जुड़ी कुछ कहानियाँ होती हैं, वैसे इस जगह से भी जुड़ी बहुत सारी कहानियाँ हैं। ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव यहाँ पे भयानंद के रूप में निवास करते थे। कालिका पुराण के अनुसार सृष्टि के शुरुआत में भगवान शिव ने इस स्थान पर भस्म को अपने शरीर पर लगाया था और माता पार्वती को ज्ञान प्रदान किया था। और यह भी कहा जाता है कि जब भगवान शिव इस पहाड़ी पर ध्यान में थे तब भगवान कामदेव ने उनके योग को बाधित कर दिया और भगवान शिव की तीसरी आंख से जलकर भस्म हो गए। इसीलिए इस पहाड़ी को भस्म काल नाम से भी जाना जाता है।
सो उमानंद जी के दर्शन करके, umananda temple के दर्शन करके अब हम लोग निकल रहे हैं फेरी से। तो साढ़े चार बजे की लास्ट फेरी होती है। अगर आप ये लास्ट फेरी नहीं पकड़ पाए तो आपको यहीं पे टेम्पल पे ही रहना पड़ेगा। इवन टेम्पल से यहाँ पे जो काम करते हैं, टेम्पल के जो पंडित हैं, पुजारी हैं, उन लोग वो लोग भी चार साढ़े चार बजे ये लास्ट फेरी से निकल जाते हैं, जिसको भी जाना होता है। अदरवाइज़ इसके बाद यहाँ से कोई भी ट्रांसपोर्टेशन नहीं है।
अब हम वापस घाट पे पहुंच गए हैं और इसके साथ ही ये वीडियो अब हम यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको अगली वीडियो की इन्फॉर्मेशन टाइम पे मिल पाए। और आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, routes and destinations. Thank you so much for watching this video.